सिसकता बचपन, दर्द, आँसू, जिम्मेदारियों का बोझ, गर्त में वर्तमान और अंधकार में भविष्य। लेकिन ये तस्वीर बदलने की कोशिश की भारत के एक सपूत, जिसका नाम है Kailash Satyarthi. कैलाश पर्वत की तरह अडिग सत्यार्थी ने वो कर दिखाया जिसे दुनिया देखती रह गई। मध्य प्रदेश के विदिशा में जन्मे Kailash Satyarthi हजारों मासूम बच्चों को वो मुस्कान दे रहे हैं जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। बाल मजदूरी की दलदल में फंसे बच्चों को न केवल आज़ाद कराया, बल्कि उन्हें उड़ने के लिए पंख दिए, सपने दिए और सपने पूरे करने का जज्बा दिया। इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने वाले Kailash Satyarthi को नौकरी रास नहीं आई। नौकरी छोड़ी और शुरू की बचपन बचाने की मुहिम। उनके काम को पहचान मिली बचपन बचाओ आंदोलन से, जिसकी धमक पूरी दुनिया में सुनाई दी। बचपन बचाओ आंदोलन की स्थापना 1980 में की गई। इस अभियान के जरिए हजारों बच्चों को नई जिंदगी मिल रही है। सत्यार्थी ने बच्चों को न केवल बंधुआ मजदूरी से आज़ाद कराया, बाल यौन अपराध के खिलाफ भी खास मुहिम छेड़ी। बचपन बचाओ आंदोलन आज भारत के तमाम राज्यों में सक्रिय है। हजारों स्वयंसेवक लगातार मासूमों के जीवन में खुशियों के रंग भरने का काम कर रहे हैं। बाल मित्र ग्राम कार्यक्रम के जरिए बच्चों को शिक्षित करने, सम्मान से जीने के काबिल बनाने की मुहिम जारी है। बाल मजदूरों को छुड़ाने के दौरान उन पर कई बार जानलेवा हमले भी हुए। बाल अधिकारों के लिए संघर्ष करने वाले Kailash Satyarthi को साल 2014 के लिए संयुक्त रूप से नोबेल शांति पुरस्कार मिला। मदर टेरेसा के बाद Kailash Satyarthi दूसरे भारतीय हैं जिन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से नवाजा गया। पुरस्कार का ऐलान होने के बाद पीएम मोदी ने उनसे मुलाकात की और उन्हें विश्व प्रतिष्ठित पुरस्कार जीतने पर बधाई दी। पुरस्कार मिलने के बाद कैलाश ने अपना पुरस्कार देश को समर्पित करते हुए राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को सौंप दिया था। Kailash Satyarthi कहते हैं, हर बार जब मैं एक बच्चे को मुक्त करवाता हूँ, मुझे लगता है कि मैं भगवान के करीब हूँ। हालाँकि मैं मंदिरों में कभी नहीं जाता, लेकिन जब मैं एक बच्चे को देखता हूँ तो मुझे उनमें भगवान दिखाई देते हैं और उसी में भगवान का दर्शन करता हूँ।